Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो, केम छो, नमस्ते। I hope आप सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे, तंदुरुस्त होंगे। हम भी बहुत ही मज़े में हैं। तो आज का व्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं रसोई से। तो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ आटा। तो मैंने आटा छान लिया है। यहाँ पर मैं उसका डो बना रही हूँ सॉफ्ट सा। तो मैं डो बना लूँगी और अलग से एक कंटेनर में निकाल लूँगी ताकि चाहे जो बर्तन है हाथों हाथ मैं कर दूँ। तो यहाँ पर मैंने जो आटा गिरा था वो भी मैं साफ़ कर दूँगी कि साथों साथ हम करते रहते हैं तो काम जो है बहुत ही कम हो जाता है। तो यहाँ पर जो मैंने आटा लगाया था वो परात है, उसको भी मैं हाथों हाथ घिस लूँगी ताकि बर्तन है जो ज़्यादा ना हो, मैं ऐसा ही करती हूँ। तो यहाँ पर मैं चढ़ा रही हूँ चावल, तो मैं उसको निकाल लूँगी एक बर्तन में और यहाँ पर मूंग भी मैं निकाल लूँगी। आज मैं बनाऊँगी मूंग की सब्ज़ी, तो उसको भी मैं निकाल लूँगी और दोनों कंटेनर को अपनी जगह पर रख दूँगी ताकि प्लेटफॉर्म पर जगह बन जाए। तो यहाँ पर मैं दोनों को एक साथ वॉश कर लूँगी। मैंने चावल को भी तीन चार बार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है, उसको साइड में रख दिया है। अब मैं मूंग को भी तीन चार बार पानी से वॉश कर लूँगी और दोनों में मैंने पानी डालकर नमक डालकर मैं उसको उबालने के लिए रख दूँगी। तो मेरे चावल और मूंग उबल रहे तब तक मेरे वॉशिंग मशीन में जो मैंने कपड़े डाले थे वो भी धुल चुके हैं, तो मैं उसको बाहर हाथों हाथ सुखा लूँगी। तब तक मेरे जो चावल और मूंग है वो भी उबल जाएंगे। तो मैं यहाँ पर सारे कपड़े उसको सुखा दूँगी।
Sometimes a disaster, sometimes we are free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, you stay close to me. Oh, I feel so alive, feel so alive. The dark won't
तो फिर से आ चुकी हूँ मैं किचन में। यहाँ पर मेरे मूंग भी उबल चुके हैं, तो मैंने सब्जी बना दी है। उसमें डाला है तेल, वही नॉर्मल मसाले डाले, हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, पानी एंड लाल मिर्ची की चटनी डालकर उसको बना दिया है। और लास्ट में मैं डाल दूँगी नींबू का रस। तो ये बहुत ही टेस्टी वाली सब्जी बनती है। तो मेरी सब्जी भी बन चुकी है। तो लगे हाथ में प्लेटफॉर्म पर जो सारे चीज़ें पड़ी उसको हटा दूँगी, जैसे कि मसाले का डिब्बा है उसको उसकी जगह पर रख दूंगी और जो मैंने मूंग उबाला था वो कुकर है उसको भी मैं लगे हाथ वॉश कर दूंगी ताकि बर्तन है ज़्यादा हो नहीं। मेरी सब्जी यहाँ पे हो चुकी है तो उसको मैंने ढक दिया है। तब तक मैं ये बर्तन है वो कर लूँगी और यहाँ पर प्लेटफॉर्म पर भी थोड़ा सा साफ़ कर दूँगी। इस तरीके से सफाई करते रहते हैं तो फिर हमें ज़्यादा बाद में सफाई करनी नहीं पड़ती है। तो मैंने पूरा प्लेटफॉर्म एकदम साफ़ कर दिया है। तो अब मैं बना लूँगी रोटी। अभी भी मेरे बेटे को आने में समय है, तब तक मैं रोटी बना लूँगी। तो तब तक दो बज जाएंगे और वो आ जाएगा, तो मैं तब तक सारी रोटियाँ जो है बना लूँगी। तो मेरी सारी रोटी बन चुकी है और अब मैं इस पर एक लास्ट रोटी उस पर घी लगा दूँगी।
तो ये है मेरी आज का थाली खाने की, दो रोटी, चावल, सब्जी और ये है आटे का हलवा, गेहूं के आटे का हलवा।
तो खा लिया जाए, खाना खा लेते हैं। मेरे बेटे ने भी खाना खा लिया है, तो मैं भी बैठकर अभी खा लेती हूँ। किचन क्लीनिंग है वो मैं बाद में करूँगी। तो
तो मैं यहाँ कर रही हूँ मंदिर की सफाई। तो मैंने एक बाउल में ले लिया है पानी, यहाँ पर एक ट्रे ले लूँगी। मैं ट्रे में सारे भगवान जी को बिठा दूँगी क्योंकि मुझे मंदिर साफ़ करना है। तो सब भगवान को मैं लेकर यह इस ट्रे में बिठा दूँगी ताकि मैं अच्छे से मंदिर की सफाई कर पाऊँ, क्योंकि कल से हो रही है Navratri शुरू। तो फिर सुबह में मुझे माता रानी की स्थापना करनी होगी, गरबे की स्थापना करनी होगी। तो मैं मंदिर की सफाई शाम को ही कर रही हूँ। तो मैं पूरा मंदिर अच्छे से साफ़ कर दूँगी। और आप देख सकते हैं मैंने पूरे भगवान जी को ट्रे में रख दिया है। और यहाँ पर जो कपड़ा बिछाया हुआ था उसको मैं उठा लूँगी और यहाँ पर मैं पानी से अच्छे से सब सफाई कर दूँगी। मैंने पूरे मंदिर को अच्छे से साफ़ कर दिया है, सब भगवान जी को नहला दिया है। और यहाँ पर मैं अब सोच रही हूँ कि मैं कौन सा कपड़ा नीचे बिछाऊँ, तो मैं दोनों ट्राई कर कर देख रही हूँ कि कौन सा अच्छा लग रहा है। तो फिर मैंने ये वाला जो आप देख रहे हैं ना, ये मुझे पसंद आया, तो फिर मैंने वही बिछाया। आप देख सकते हैं मुझे ये वाला ज़्यादा अच्छा लगा तो मैंने ये बिछा दिया है। अब मैं सारे भगवान जी को अपनी जगह पर बैठा दूँगी और एक तरफ मैं जो है कि खाली रखूँगी। और यहाँ पर मैंने गणपति बापा को भी बिठा दिया है। तो मैंने सारे भगवान जी को एक तरफ रखा और यहाँ पर मैंने जगह रखी है क्योंकि यहाँ पर मैं सुबह करूँगी गरबे की स्थापना, तो माता रानी के सामने ही करूँगी, इसलिए खाली रखा है।
मैं आई हूँ पैदल पैदल मार्केट, आप लोगों को दिखाती हूँ रोड पर कितने पदयात्री जो है वो पैदल जा रहे हैं। माता जी के मठ, माता के मठ यहाँ पे कच्छ में जो है माता का मठ का देवी आशापुरा का मंदिर, वहाँ पर सब पदयात्री, Navratri है इसलिए ये सब पैदल जा रहे हैं। आशापुरा माँ का मंदिर है, से कहाँ कहाँ से लोग आते हैं, बॉम्बे कहाँ से पैदल आते हैं।
तो सारे पदयात्री यहाँ पर जा रहे पैदल। यहाँ पर कच्छ में माँ आशापुरा देवी माँ का मंदिर है, सब वहाँ जा रहे हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर कैंप भी लगा है, ये पदयात्रियों की सेवा करते हैं। यहाँ पर आपको तीन तीन चार चार किलोमीटर के अंतर पर कैंप मिलेगा। और आप देख सकते हैं कि बहुत ही बड़ा ये कैंप।
ये सारे लोगों की माँ के ऊपर की श्रद्धा है और वहाँ पर जो भी मन्नत मांगते हैं वो पूरी होती है। तभी तो कहाँ कहाँ से लोग पैदल आते हैं, जामनगर, मोरबी, बॉम्बे, वहाँ तक से लोग पैदल आते हैं नवरात्रि में। और आपको देख सकते कि जो लोग नीचे नहीं बैठ सकते उसके लिए खाने का भी ऊपर इंतजाम किया गया और जो पैदल आते हैं वो यहाँ पर आराम कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कितने सारी पब्लिक है जो माँ देवी आशापुरा के कच्छ में मंदिर है वहाँ जाते हैं। तो माँ का बहुत ही पर्चा अपरंपार है। लोग जो मन्नतें मांगते हैं उसकी पूरी होती है। तो लोग बहुत सारे लोग जो आंख पे पट्टी बांध कर आते हैं, कोई बिना चप्पल के आते हैं, कोई सर पर गरबा लेकर आते हैं, कोई लेटते लेटते आता है। तो माँ का बहुत ही पर्चा अपरंपार है, उसकी लीला अपरंपार है। माँ आशापुरा देवी सभी के दुख दूर करते हैं। और आप देख सकते हैं कैंप में इस तरीके का मनोरंजन भी लोगों के लिए रखा है कि थोड़ा माइंड फ्रेश हो जाए। तो आप देख सकते हैं किस तरीके के कपड़े पहने हैं और सबकी सेवा कर रहे हैं। तो माँ आशापुरा की तो बातें करे उतनी कम है, माँ की लीला अपरंपार है। जो भी मन्नतें मांगते लोगों की पूरी होती है। तभी तो इतने सारे लोग नवरात्रि में माँ के मंदिर के यहाँ लोग बॉम्बे से आते हैं। वो लोग तो बीस दिन और महीना दिन पहले निकलते तब जाकर वो माता के मठ यहाँ पर कच्छ में पहुँचते हैं। तो माँ की जब कुछ आस्था होगी तभी लोग दूर दूर से यहाँ पर आते हैं। तो आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।